हेलो गाइज, ये वीडियो स्पॉन्सर किया है ट्रेडर सेंट्रल ने और इनके ऊपर मैं एक वीडियो पहले से ही बना चुका हूँ। ट्रेडर सेंट्रल फंडिंग प्रोवाइड करते हैं रिटेल ट्रेडर्स के लिए, तो अगर आपको क्लाइंट साइन अप करना है, आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से साइन अप कर सकते हैं। वहां पर आपको 30% डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा ये trading टूल्स भी प्रोवाइड करते हैं जैसे कि पोर्टफोलियो ट्रैकर और कॉपी ट्रेड सॉफ्टवेयर, तो आप इसमें अकाउंट खोल सकते हैं।
Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के forex Market Analysis में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम देखेंगे forex फैक्ट्री के कैलेंडर को कि कौन-कौन सी न्यूज़ आने वाली है जो आने वाले हफ्ते में पेयर्स को इफेक्ट करेंगी। तो चलते हैं forex फैक्ट्री के कैलेंडर में। तो गाइज यहाँ पर हमें forex फैक्ट्री के कैलेंडर में ये कैलेंडर आप देख रहे हैं फिफ्थ जून से 11 जून तक का। और यहाँ पर अगर आप मंडे को देखें, मंडे को सभी कंट्रीज़ में बैंक हॉलीडे है, New Zealand, Aussie, Swiss franc, euro, तो सभी जगह पर मार्केट क्लोज रहेगी। उसके बाद अगर आप ट्यूसडे को देखें तो ओजी के ऊपर बैंक रेट है, तो वहाँ पर एक्सपेक्टेड है पॉइंट थर्टी फाइव का पॉइंट सेवेंटी फाइव, जो कि ऑलमोस्ट डबल से भी ज़्यादा कर रहे हैं। तो यहाँ पर ओजी के ऊपर काफ़ी इम्पैक्ट रहेगा 10 बजे के आसपास जो हमारा इंडिया का टाइम रहेगा। और उसके बाद उनकी स्टेटमेंट, तो ये टाइम काफ़ी इंपॉर्टेंट है ऑस्ट्रेलियन डॉलर से रिलेटेड सभी पेयर्स के लिए, तो यहाँ पर केयरफुली इनको ट्रेड कीजिएगा। उसके बाद 7:30 बजे आपकी कैट के लिए जो पीएमआई के नंबर्स हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद वेंसडे को कोई न्यूज़ नहीं है। उसके बाद अगर हम थर्सडे को देखें तो यूरो के ऊपर भी अगेन बैंक रेट का इंटरेस्ट रेट है जो देखना होगा, और मॉनेटरी पॉलिसी क्या वो डिसाइड करते हैं, कैसे इन्फ्लेशन को टैकल करना है और कैसे उनकी आगे मूवमेंट रहेगी, किस तरीके से वो देखते हैं, वो सभी को कुछ यहाँ पर डिसाइड करेंगे। फिर 6 बजे के आसपास ईसीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तो ये टाइम 5 बजे से लेके आप देखिए 6 बजे और 8:30 बजे अगेन कैट के ऊपर, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। फ्राइडे को कैट के लिए और यूएसडी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर इंप्लॉयमेंट के नंबर है, उनके इंप्लॉयमेंट नंबर आने वाले हैं और जो सीपीआई के नंबर है वो यूएसडी के लिए। तो 6 बजे से 7:30 बजे, तो अपने ट्रेड को प्लान करके चलिए। अब चलते हैं हम अपने फोरकास्ट में। अगर आप यहाँ पर पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो please subscribe the channel, like कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलते हैं अब अपने फोरकास्ट में। तो सबसे पहला पेयर गाइज यूरो यूएसडी, हम 4 आवर के चार्ट में हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले हफ्ते का फोरकास्ट। यहाँ पर हम थे थर्टीएथ मई के आसपास। अगर आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर मैंने कहा था कि हम यहाँ पर एक रेसिस्टेंस एरिया में हैं और ये जो एरिया है जोन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। हमें देखना होगा क्या ये इसको ब्रेक करे फिर हम ऊपर की तरफ टारगेट देखें, नहीं तो मार्केट में हम जब तक इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं हम बाई के लिए देखेंगे, जब तक इसको ब्रेक करे फिर हम नीचे देखें। पर उसके बाद देखिए मार्केट यहाँ पर अब सीधा कंसोलिडेट करना शुरू कर रही है। अब नेक्स्ट वीक में यूरो यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए ये रन ऊपर की तरफ गया, उसके बाद यहाँ पर मार्केट सीधा कंसोलिडेट कर रही है इस एरिया के आसपास। अब हमें यहाँ पर देखना होगा ये किस तरफ यहाँ पर ब्रेक करती है। अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक करे, हमारा टारगेट जो है 1.09196 है, तो हमें देखना होगा अगर ऊपर की तरफ ब्रेक मिले हम ऊपर की तरफ इसमें टारगेट देख सकते हैं, या फिर अल्टीमेटली 1.11439 के आसपास। नहीं तो अगर ये इसको नीचे की तरफ ब्रेक करती है फिर हम यहाँ पर देखेंगे क्या इसको सपोर्ट लेती है 1.056 के आसपास या अल्टीमेटली 1.046, उसके बाद फिर हम बाई के लिए अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो वेट कीजिए, अभी ये कंसोलिडेशन एरिया है, किधर की तरफ मूवमेंट मिलती है। अगर ऊपर की तरफ मिलेगी हम 1.09 पहला टारगेट जैसे मैंने बोला, और दूसरा टारगेट आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं।
GBP USD guys, ये पिछले हफ्ते का forecast again same euro USD की तरह ही यहाँ पर मैंने बोला था अगर इस एरिया को यहाँ पर ब्रेक करें फिर हम ऊपर की तरफ टारगेट देखेंगे, नहीं तो जब तक हम इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं हम बाई के लिए ही देखेंगे। अब यहाँ पर देखिए मार्केट दोबारा से कहाँ पर आ गई है, सेम इसी रेंज में आ गई है। अब नेक्स्ट वीक में आप क्या देख सकते हैं, तो अगेन गाइस जैसे यूरो यूएसडी में बताया सेम मार्केट ऊपर की तरफ मूवमेंट दिया। अब कहाँ पर है हम, सीधा सपोर्ट एरिया में यहाँ पर ये चैनल में मूवमेंट करना शुरू कर दिया है। अब हमें देखना होगा ये मूवमेंट किधर की तरफ यहाँ पर ब्रेक करे। अगर ये इस लेवल को ब्रेक करती है 1.22 यहाँ तक का टारगेट आप देख सकते हैं। उसके बाद फिर हम बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे यहाँ पर और इस तरीके से मूवमेंट देख सकते हैं। अगर ये इस एरिया को यहाँ पर ब्रेक करे उसके बाद रिट्रेसमेंट मिले, आप बाई की तरफ देख सकते हैं और फिर 1.30 का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। तो accordingly euro USD, GBP USD similar way में यहाँ पर मूवमेंट देते हुए नजर आ रहे हैं। ऑजी यूएसडी गाइज, ये देखिए पिछले हफ्ते का फोरकास्ट, हम थे यहाँ पर थर्टीएथ मई में और कंटिन्यूसली आप यहाँ पर देखें तो हम यहाँ पर एक चैनल में मूवमेंट कर रहे थे और कहाँ पर आ चुके हैं हम, यहाँ पर एक सॉलिड रेसिस्टेंस एरिया में आ चुके हैं। तो थर्टीएथ मई के आसपास मैंने कहा था अगर जब तक मार्केट में हम इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं हम बाई के लिए देखेंगे। चैनल के अंदर आप इसमें बाई कर सकते हैं, पर ये इंपॉर्टेंट है अगर यहाँ से ये रिएक्शन करेगा तो केयरफुली इसमें ट्रेड कीजिएगा। तो स्लोली ही मार्केट ऊपर की तरफ गई है, कोई ज़्यादा मूवमेंट यहाँ पर मिली नहीं है। अब नेक्स्ट वीक में ओजी यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज अगर आप यहाँ पर देखें मूवमेंट जो है विद इन चैनल यहाँ पर चल रही है। लास्ट जो मूव है वो काफ़ी सॉलिड मूव दिया है, कहाँ पर एक रेसिस्टेंस के आसपास। अब उसके बाद रिट्रेसमेंट, तो अगर हम 71493 ये एरिया को होल्ड करते हैं तो हम बाइक के लिए देखेंगे सेम अगेन 74 तक का टारगेट या 75 तक का टारगेट देखेंगे। अगर ये इस एरिया को ब्रेक करे फिर हम पॉइंट सिक्सटी नाइन वन एट या फिर पिछला लेवल यहाँ पर हम इसको रिटेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन डॉलर के ऊपर बैंक रेट का डिसीजन है। तो यहाँ पर जैसे वो पॉजिटिव है, डबल से भी ज़्यादा कर रहे हैं, तो एक्सपेक्टेड है मार्केट यहाँ पर सॉलिड ऊपर की तरफ मूवमेंट देगी। तो पॉइंट सेवेंटी फाइव या पॉइंट सेवेंटी सिक्स यहाँ तक का टारगेट आप देख सकते हैं। वो देखना होगा इस एरिया को ब्रेक करे, ये एकदम से डिप देकर ऊपर की तरफ फिर मूवमेंट दे। तो केयरफुली ट्रेड कीजिएगा गाइस, क्योंकि नंबर अच्छे आने वाले हैं, फोरकास्ट से डबल होने वाला है, तो अब देखना होगा बाई की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तो केयरफुली ट्रेड कीजिएगा। मैं जस्ट एडवाइस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि नंबर अच्छे आने वाले तो मार्केट जरूरी नहीं कि ऊपर की तरफ जाए, हाँ एक्सपेक्टेड है, जस्ट केयरफुली ट्रेड कीजिए, जस्ट न्यूज़ को ट्रेड मत कीजिए। NZD USD गाइस, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट सेम यहाँ पर आप देखिए चैनल के अंदर, और यहाँ पर हमने बताया था इस एरिया को अगर ये ब्रेक करे नीचे तो हम यहाँ तक का टारगेट देखेंगे या फिर उससे भी नीचे यहाँ तक जा सकती है। अगर इसको ब्रेक करे फिर नीचे रिट्रेसमेंट, फिर हम ऊपर की तरफ टारगेट देखेंगे। आप देखिए उसके बाद कुछ ज़्यादा मूवमेंट हमें यहाँ पर मिली नहीं है। अब NZD USD में नेक्स्ट वीक में क्या देख सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर एक रेंज में हैं और इसी एरिया में मार्केट मूव कर रही है। आप RSI में भी देखें तो यहाँ पर डाइवर्जेंस मिलना शुरू हो गया है, तो नीचे की तरफ मार्केट जा रही है। अब हमें देखना होगा क्या ये ऊपर की तरफ ब्रेक करेगी, तो 67 तक का टारगेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर नीचे तरफ ब्रेक करे फिर हम पिछले लेवल को रिटेस्ट कर सकते हैं 63 के आसपास, उसके बाद फिर मार्केट हम ऊपर की तरफ मूवमेंट देखेंगे। तो डिपेंड करता है यूएसडी वीकनेस आए या फिर एनजीडी ऊपर की तरफ स्ट्रॉन्ग जाता है। तो ओजी एनजीडी सिस्टर पेयर है, दोनों एक तरीके से मूव करते हैं। तो अगर ओजी में अगर मूवमेंट ऊपर की तरफ मिली तो एनजीडी में भी हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट नहीं जाते हैं, सिमिलर वे में मूवमेंट करते हैं। तो ओजी को ऑब्जर्व कीजिएगा, एनजीडी के ऊपर यहाँ पर मूवमेंट मिल सकती है। तो पॉइंट सिक्सटी सेवन पहला टारगेट, पॉइंट सिक्सटी नाइन के आसपास दूसरा टारगेट यहाँ पर आप देख सकते हैं।
यूएसडी कैड गाइज, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर थे हम थर्टीएथ मई के आसपास। मैंने कहा था हम इस एरिया को, ये जो सपोर्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से थोड़ी बहुत मूवमेंट मिल सकती है, फिर हम ऊपर की तरफ मूवमेंट देख सकते हैं। अगर ये इसको ब्रेक करे, फिर मैंने कहा था आपको नीचे का टारगेट देखिए 125 के आसपास। इसने शार्प यहाँ पर इसको ब्रेक किया, कोई मूवमेंट ऊपर की तरफ नहीं मिली है और जो मैंने पिछले हफ्ते आपको बोला था वहीं उसी एरिया में 125 एरिया के आसपास यहाँ पर हम आ चुके हैं। अब नेक्स्ट वीक में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस सॉलिड मूव नीचे की तरफ यहाँ पर आप देख सकते हैं, मार्केट नीचे जा रही है। जब तक हम इस एरिया 127 इस एरिया से नीचे नीचे हैं, विद इन चैनल नीचे चल रहे हैं। आप शॉर्ट के लिए ही देखिए, पहला आपका अल्टीमेट टारगेट जो है 125 जो हमारी सपोर्ट एरिया है, मैं यहाँ से इसमें एक्सपेक्ट करूंगा उसके बाद मार्केट ऊपर की तरफ 127 या 129 तक जाए। अगर इसको ये यहाँ से ब्रेक करे उसके बाद फिर आपको कोई मूवमेंट मिले, फिर आप यहाँ पर इसमें टारगेट इस तरीके से 127 या 129 का देख सकते हैं। ऑब्जर्व कीजिएगा क्योंकि कैड के ऊपर और यूएसडी के ऊपर दोनों में मेजर न्यूज है। अगर चैनल के अंदर सेम चल रहे हैं, नीचे 125 तक का टारगेट देख सकते हैं। अगर चैनल ऊपर की तरफ ब्रेक होता है 127 ऊपर और 129 यहाँ तक का टारगेट आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं। यूएसडी जेपीवाई ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम थे थर्टीएथ मई के इस एरिया में। मैंने कहा था अगर ये इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करे मार्केट में, फिर हम ऊपर की तरफ टारगेट देखेंगे, पहला 129 और दूसरा आप 130 के आसपास देख सकते हैं। अगर नहीं तो कंटिन्यूसली हम नीचे की तरफ यहाँ पर देखें। आप देखिए ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया और सीधे वही टारगेट जो मैंने आपको बताया था पिछले हफ्ते, वहां तक ये मार्केट उसी वे में यहाँ पर मूव की है। अब नेक्स्ट वीक में यूएसडी जेपीवाई में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज हम कहाँ पर हैं, अल्टीमेटली अगेन सेम एरिया में आ चुके हैं, जो हमारी ऑल टाइम हाई जो है यहाँ पर जो बने हुए थे पिछले हफ्ते, अब उसी एरिया में हम यहाँ पर आ गए हैं। तो हमें देखना होगा 129.641 इस एरिया को अगर ये होल्ड करती है, ऊपर की तरफ जाती है, ब्रेक करे, कोई रिट्रेसमेंट मिले, ऊपर की तरफ कोई रेसिस्टेंस नहीं है, फिर तो आप बाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर ऑब्जर्व करना होगा, इस एरिया को ब्रेक करें, नीचे की तरफ आए 126, यहाँ से फिर हम बाई के लिए देखेंगे। तो यूएसडी अभी स्ट्रॉन्ग है, जेपीवाई में हमें कोई स्ट्रॉन्गनेस नहीं मिल रही है, तो वेट कीजिए क्या ये इसको ब्रेक करे और कोई रिट्रेसमेंट मिले, फिर आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखिए। अभी यहाँ पर कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मत देखिएगा, इस एरिया को ब्रेक करे नीचे की तरफ, फिर हम इसमें सेल करेंगे। गोल्ड गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें तो मार्केट स्लोली ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट कर रही थी और मैंने कहा था हमारा पहला टारगेट ये होना चाहिए, अगर ब्रेक ऊपर की तरफ जाती है फिर ये हमारे टारगेट होंगे। पर आप देखिए कोई मार्केट कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिली और मैंने कहा था अगर इस एरिया को इससे ऊपर ऊपर है हम बाई के लिए देखेंगे, इसको ब्रेक करें फिर हम नीचे रिटेस्ट कर सकते हैं पिछले लेवल को। यहाँ पर इसने इसको ब्रेक किया पर एकदम से ऊपर की तरफ, तो कोई ब्रेक आउट नहीं मिला, एक जस्ट ये फॉल्स ब्रेकआउट है। उसके बाद सेम एरिया में मार्केट यहाँ पर आ चुकी है। अब अगले हफ्ते में गोल्ड में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर हम एक रेंज में यहाँ पर बन चुके हैं। गोल्ड में मार्केट में मूवमेंट इसी एरिया में यहाँ पर मार्केट घूम रही है। अब हमें अगर बाई के लिए देखना होगा तो हमें इस एरिया को ब्रेक करना होगा और उसके बाद फिर टारगेट हम देखेंगे 1918 के आसपास या फिर 1976 के आसपास। अगर ये इस एरिया को नीचे की तरफ ब्रेक करे, पिछले लेवल को रिटेस्ट करेंगे, उसके बाद फिर बाई का टारगेट और पहला यहाँ पर होना चाहिए। तो अभी देखिए जब तक कोई मूवमेंट नहीं होती मार्केट इसी रेंज में रहेगी, कोई ब्रेकआउट मिले उसके बाद फिर हम बाई के देखेंगे। तो जब मार्केट में कोई मूवमेंट ना हो तो आप साइड लाइन में बैठिए, जब मूवमेंट मिले, ब्रेकआउट मिले, तब फिर आप डायरेक्शन की तरफ बाई या सेल करने की सोचें।
सिल्वर गाइस, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर सेम गोल्ड की तरह ही जहाँ पर मैंने बताया था, हम यहाँ पर सेम ऊपर की तरफ जा रहे हैं। अगर मार्केट ऊपर जाती है फिर हम इसमें बाय के लिए देखेंगे टारगेट और ब्रेक करें फिर हम ऊपर की तरफ देखेंगे। और जो एरिया हमने बताया था कि हम इसी रेंज में यहाँ पर देख रहे हैं, अगर इसको देखेंगे नहीं तो रिटेस्ट करें दोबारा से फिर बाय के लिए देखेंगे। तो मार्केट अभी क्या है, अगेन गोल्ड की तरह ही यहाँ पर रेंज में चल रही है। नेक्स्ट वीक में सिल्वर में क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर आप देखें मार्केट सेम इसी रेंज में है। जब तक हम इस चैनल को, ये जो आप कहें इस तरीके से हमने मार्क किया, इसको होल्ड करती है, हम बाई के लिए ही देखेंगे। आप टारगेट अपना यहाँ पर या दूसरा यहाँ पर 23.24 या फिर 24.62, अगर इसको नीचे की तरफ ब्रेक करे, पिछला लेवल पिछला लेवल रिटेस्ट करे, उसके बाद फिर बाई के लिए देखेंगे। तो अपॉर्चुनिटी वहीं पर देखिए, टारगेट अभी जब यहाँ पर पहुंचे उसके बाद शॉर्ट कर सकते हैं, उसके बाद दोबारा से फिर बाई के लिए एंट्री देखेंगे। तो गोल्ड की तरह ही सिल्वर में भी सेम मूवमेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। ऑयल गाइस, पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर थे हम थर्टीएथ मई के आसपास इस एरिया में यहाँ पर पहुंच चुके थे। मैंने कहा था ये जो ट्रेंड लाइन है हमारी, ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस लेवल से जब तक ऊपर ऊपर हैं ऊपर ऊपर हैं हम बाई के लिए ही सोचेंगे, इसको ब्रेक करें फिर हम नीचे की तरफ यहाँ पर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। यहाँ पर देखिए मार्केट ने रिट्रेस किया, सेम इसी ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लिया और दोबारा से मार्केट कहाँ पर आ चुकी है, इसी एरिया में। मैंने आपको टारगेट यहाँ तक दिया था, वहाँ तक मार्केट नहीं गई है, पर फिर भी जो अपना प्रीवियस हाई था मार्केट उस एरिया में यहाँ पर आ चुकी है। अब नेक्स्ट वीक में ऑयल में क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर अपॉर्चुनिटी थी जो बाई के लिए यहाँ पर मार्केट गई है। अब दोबारा से अगर कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है फिर आप इसमें बाई के लिए देखेंगे। 123 का टारगेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। पर अगर मैं यहाँ पर देखूँ, जो आप आर एस आई में डाइवर्जेंस देखें, मार्केट ने ये हाई आपका बनाया था जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसके बाद जो दूसरा हाई ये बना है उससे ऊपर मार्केट नहीं गई है, आप सेम लेवल पर हैं। तो ज़्यादा मैं नहीं कहूँगा कि आप यहाँ पर बाई देखिए, बाई यहाँ पर कुछ नहीं बनता है जब तक रिट्रेसमेंट नहीं मिले। नीचे की तरफ प्रीवियस हाई तक टारगेट देखिए, जो भी प्रीवियस हाई मिलेगा उसके बाद अल्टीमेटली आप यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं। अगर ये इस लेवल को ब्रेक करे फिर हम नीचे की तरफ देखेंगे हंड्रेड का टारगेट। तो अभी जब तक हम इस लेवल से ऊपर ऊपर हैं हम बाई के लिए देखेंगे। अब यहाँ से मार्केट यदि यहीं से ऊपर की तरफ स्लोली ऊपर की तरफ जा सकती है, अगर कोई रिट्रेसमेंट मिलती है पहला टारगेट आपका प्रीवियस हाई और उसके बाद अगर कंटिन्यूसली जाती है फिर आप यहाँ पर देखेंगे, नहीं तो यहाँ से आपको कुछ मूवमेंट रिवर्सल के लिए मिल सकती है। डिपेंड करता है ऑयल की डिमांड, क्योंकि अब ऑयल के लिए क्या हुआ, रसिया के लिए इंडिया ने बाय करना शुरू कर दिया। आप देखिए ऑयल में भी प्राइस थोड़े वो कम करना शुरू कर देंगे, तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं। इसलिए ऑयल में अब दोबारा से मूवमेंट आनी शुरू हो गई है और अगेन दोबारा प्राइस जो है सेम अपने हाई लेवल पर पहुंचने वाला है। बिटकॉइन गाइस, पिछले हफ्ते का फोरकास्ट ये मैंने आपको बताया था कि हम इसी रेंज में है, यहाँ पर मार्केट इसी रेंज में घूम रही है, कोई ज़्यादा मूवमेंट मिली नहीं। अगर इस एरिया को ब्रेक करे फिर टारगेट यहाँ पर देखेंगे। आप कहेंगे कि ये ब्रेक किया है, बिल्कुल ब्रेक नहीं किया, एकदम से दोबारा से मार्केट सेम जोन में आ गई है, तो अगेन फर्स्ट ब्रेकआउट। तो जैसे मैंने बोला अगर रेंज में ट्रेड करना है रेंज में कर सकते हैं, जब तक ब्रेकआउट ना मिले, रिटेस्ट ना करे, उसके बाद ही फिर बाई या सेल की अपॉर्चुनिटी देखें। तो नेक्स्ट वीक में क्या देख सकते हैं, तो जैसे मैंने बोला ये जो आपका ब्रेकआउट था सेम नीचे की तरफ सेम रेंज में हम यहाँ पर आ चुके हैं, ये रेंज में ही मार्केट चल रही है। नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है, लोअर लो बनते हैं, फिर आप 25 तक का टारगेट देखेंगे या फिर ऊपर की तरफ हम 36 तक 36,000 तक का टारगेट देख सकते हैं। जो हमारी नीचे की सपोर्ट है वो 18,000 या 12,000 के आसपास है।
पर अगर ब्रेकआउट मिलता है तभी फिर आप वहाँ पर बाई या सेल के लिए देखें। तो हम वेट करेंगे, अभी बिटकॉइन में कोई डायरेक्शन नहीं है तो वेट कीजिए, कोई ज़्यादा आपको ज़बरदस्ती ट्रेड करने की जरूरत नहीं है। USD INR guys, इसमें भी मैं पिछले हफ्ते के फोरकास्ट पे स्टिक रहूँगा, कोई मूवमेंट नहीं है। सेम मार्केट अभी कंसोलिडेट ही करेगी जब तक यूएसडी की तरफ से या आईएनआर की तरफ से कोई बैंक रेट डिसीजन या कुछ मेजर नंबर्स में वहाँ पर चेंज ना मिले। अगर यूएसडी की तरफ से कोई पॉजिटिव आता है फिर डेफिनेटली आप ऊपर की तरफ मूवमेंट देखेंगे, और आईएनआर की तरफ से कुछ मूवमेंट या बैंक रेट डिसीजन या कुछ भी मिलता है डेफिनेटली फिर हम नीचे की तरफ मूवमेंट देखें। तो अभी वेट कीजिए, नहीं तो मार्केट अभी कुछ मूवमेंट नहीं दे रही है। अगर इसको ब्रेकआउट करके हायर हाई बनाए डेफिनेटली आप बाई के लिए देख सकते हैं। GBP जेपीवाई गाइस, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें तो हम थर्टी थर्टी फर्स्ट मई के आसपास मैंने कहा था अगर इस एरिया को ब्रेक करें फिर हम टारगेट देखेंगे 163 के आसपास, और मार्केट सेम उसी एरिया में यहाँ पर हो चुकी है क्योंकि यहाँ पर हम एक नीचे मूवमेंट फिर नीचे साइडवेज अब ऊपर की तरफ मूवमेंट जा रही है। अब आने वाले हफ्ते में जीबीपी जेपीवाई में क्या देख सकते हैं तो सॉलिड मूव जो अगर आप देखें मार्केट स्टैंड लाइन को रिस्पेक्ट करते हुए आ रही है। आरएसआई में आपको ज़्यादा मूवमेंट यहाँ पर मिल नहीं रही है और कहाँ पर आ चुके हैं हम एक सॉलिड रेसिस्टेंस एरिया में आ चुके हैं। तो अभी मैं बाय के लिए नहीं देखूंगा क्योंकि अभी कुछ मार्केट में यहाँ पर रूम नहीं रह जाता है। तो कुछ मूवमेंट मिले नीचे की तरफ, यहाँ से फिर बाय के लिए देख सकते हैं। अगर इस एरिया को होल्ड करें, इसको ब्रेक करेगी फिर हम टारगेट आप देख सकते हैं 158 या 156, इस एरिया को रिटेस्ट करें फिर हम बाय के लिए देखेंगे। पर अगर इस एरिया को यहाँ पर ये ब्रेक करती है 164, फिर हम 168 तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइज ये मेरे इस हफ्ते का फोरकास्ट, आप अपनी एनालिसिस कीजिएगा और उसके बाद ही अपने कोई ट्रेड लीजिएगा। और अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिल रही है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि इससे मुझे भी हेल्प मिलती रहे। तो अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.